Foodies, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी रेसिपी। मगर रेसिपी स्टार्ट करने के पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को LIKE करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ SHARE करें। तो आइए ये टेस्टी टेस्टी सी रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो आज हम बनाएंगे तिल के बहुत ही टेस्टी और पौष्टिक से लड्डू, जिसमें न गुड़ है और ना ही शक्कर, और इतने सॉफ्ट और डिलीशियस बनते हैं ये लड्डू। बड़े बुजुर्ग, छोटे बच्चे, आफ्टर प्रेगनेंसी आप कभी भी खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी टेस्टी से ये तिल के लड्डू। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में मैंने एक कप सफ़ेद तिल लिए हैं, जिसे मैं स्लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट कर लूँगी। इसे ज़्यादा नहीं, आपको डेढ़ से दो मिनट तक ही रोस्ट करना है। ज़्यादा ड्राई रोस्ट जब हम इसे कर लेते हैं ना तो ये अक्सर थोड़े से कड़वे हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे सफ़ेद तिल का इस्तेमाल किया है। तो तिल जो है अच्छे खासे रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसे जो है ना एक प्लेट में निकाल के हल्का ठंडा कर लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे जो है ना मिक्सर जार में लेके थोड़ा सा पीस लेंगे। दो चम्मच तिल मैंने थोड़े बचा के रखे हैं और इस तरीके से मैंने इसे जो है ना दरदरा पीस लिया। और अब एक पैन पे मैंने लिया एक चम्मच घी और घी को जो है ना आप थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। और मिठास के लिए हम यहाँ पे लेंगे डेट्स। तो मैंने यहाँ पे डेट्स की जो बीज होते हैं ना वो निकाल लिए हैं। तो ये सीडलेस डेट है जिसे मैं इस पैन में ज़्यादा नहीं लगभग दो मिनट स्लो फ्लेम पे चला लूँगी। इसे जो है ना आप किसी चम्मच से इस तरीके से मैश करते हुए इसका जो है ना लड्डुओं का बेस तैयार कर लीजिए। काफ़ी पौष्टिक लड्डू होते हैं ये और काफ़ी जो है ना टेस्टी भी बनके तैयार होते हैं। डेट्स जो कि बहुत ही पौष्टिक होती है, खून बढ़ाने में काफ़ी सहायक होती है और आपकी आंखों की रोशनी के लिए, हड्डियों के लिए काफ़ी जो होती है ना हेल्दी होती है। तो डेट्स के लड्डू आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए और अपने बच्चों को खिलाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो इस तरीके से जो है ना हमने इसे डेढ़ से दो मिनट चला के इसका ये पेस्ट तैयार कर लिया। और अब हम इसे गैस से जो है ना उतार लेंगे और इसमें जो हमने तिल का दरदरा सा पाउडर तैयार किया है वो मिक्स करेंगे। और अब आप चम्मच के हेल्प से जो है ना इस मिक्सचर को अच्छे से कर लीजिए मिक्स। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ क्वार्टर टीस्पून इलायची का पाउडर। ऑप्शनल है, आप चाहें तो इलायची का पाउडर डालें, चाहें तो स्किप कर दीजिए। और इस तरीके से इस पूरे मिक्सचर को जो है ना मिक्स करके आप तैयार कर लीजिए। और ये हल्का गुनगुना है, उसी स्टेज में आपको जो है ना तिल वगैरह डाल के इसमें मिक्स करना है। तो अब मैं जो है ना चम्मच को करूँगी साइड और हाथों से इसे जो है ना प्रॉपरली अच्छे से मिक्स करके और इसके लड्डू बना लूँगी। तो इसे इस तरीके से आप जो है ना हथेली से थोड़ा मिक्स करिए और इसके जिस भी साइज़ के आपको लड्डू चाहिए, छोटे बड़े, आप अपने हिसाब से बना लीजिए। और जो तिल मैंने साइड करके थोड़े से बचा के रखे थे, उन तिल में हम इन लड्डुओं की जो है ना कोटिंग करेंगे इस तरीके से। दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगते हैं उसके बाद और खाने में भी टेस्टी लगते हैं। तो बस इस तरीके से मैंने सारे लड्डुओं को बना लिया। तो तैयार है हमारे पौष्टिक से हेल्दी हेल्दी वाले तिल और डेट्स के लड्डू बिना शुगर और बिना jagery के। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। तो जल्दी मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर।